नमस्कार, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से चार सौ बहत्तर शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग आउटलाइंस के साथ लेने वाले हैं। अगर आपको इस डिक्टेशन के आउटलाइंस की ज़रूरत है तो आप हमारे शॉर्ट हैंड टीम ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। इस डिक्टेशन को हम लोग तीन अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में सत्तर की स्पीड में, दूसरी बार में अस्सी की स्पीड में, तो तीसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग नब्बे की स्पीड में लेने वाले हैं। तो सत्तर की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। मास्को के एक सभागार में भीषण आतंकी हमले ने फिर यह बताया कि जिहादी आतंकवाद किस तरह अभी भी दुनिया के लिए खतरा बना हुआ है। इस हमले में सौ से अधिक लोग मारे गए और बड़ी संख्या में घायल हुए। रूस की राजधानी में किए गए इस आतंकवादी हमले की जिम्मेदारी खूंखार आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट के उस खुरासान गुट ने अपने सिर ली है, जो अफगानिस्तान में सक्रिय रहा है और वहां भी रूस के साथ-साथ अमेरिका के ठिकानों को भी निशाना बना चुका है। वह पाकिस्तान और ईरान में भी आतंकी हमले कर चुका है। चूँकि इस्लामिक स्टेट खुरासान गाजवा ए हिंद की तथाकथित इस्लामी मान्यता के फितूर से ग्रस्त है, इसलिए भारत को भी सचेत रहने की आवश्यकता है।
इसलिए और भी अधिक क्योंकि यह आतंकी गुट भारत पर कब्जा करने की डींग हाँकता रहा है। वह भारत के मुसलमानों को अपने साथ जोड़ने के लिए भी सक्रिय है। ऐसे कई भारतीय पकड़े भी गए हैं जो उसके लिए काम करने को तैयार थे अथवा उसके इशारे पर आतंकी हमले की साजिश रच रहे थे। माना जाता है कि इस्लामिक स्टेट ने मास्को को इसलिए अपना निशाना बनाया क्योंकि एक समय रूसी सेना ने सीरिया में उसकी कमर तोड़ने का काम किया था। रूस पहले भी जिहादी आतंकी गुटों का निशाना बना चुका है। उसके यहाँ कई आतंकी हमले चेचन्या के जिहादी संगठनों ने किए हैं। पैरा। रूस की माने तो मास्को में आतंकी हमले को अंजाम देने वाले आतंकियों को यूक्रेन ने उकसाया। जहां यूक्रेन ने इस आरोप से इनकार किया है, वहीं अमेरिका ने कहा है कि उसने तो रूस को ऐसे किसी हमले की सूचना दी थी। पता नहीं सच क्या है, लेकिन इस आतंकी हमले के बाद रूस यूक्रेन के प्रति और अधिक आक्रामक हो जाए तो हैरानी नहीं। यदि इस आतंकी हमले के चलते रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध और व्यापक रूप लेता है तो इसके नतीजे अच्छे नहीं होंगे।
वर्तमान में विश्व समुदाय केवल रूस और यूक्रेन के बीच की जंग से ही त्रस्त नहीं है, वह इजरायल और हमास के बीच जारी लड़ाई के बुरे असर से भी दो चार है। हमास का समर्थन करने के नाम पर यमन के एक हिस्से पर काबिज हाउती विद्रोही लाल सागर में समुद्री जहाज़ों को निशाना बना रहे हैं। सेना सरीखे इस सशस्त्र संगठन के हमले के शिकार कई समुद्री जहाज़ों को भारत की नौसेना ने बचाया है। फिलहाल यह कहना कठिन है कि रूस मास्को में हुए आतंकी हमले का जवाब किस तरह देगा, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं कि इस्लामिक स्टेट जैसे आतंकी संगठन तब तक दुनिया के लिए सिरदर्द बने रहेंगे जब तक विश्व समुदाय उनसे एकजुट होकर नहीं निपटता। विडंबना यह है कि विश्व समुदाय अभी तक आतंकवाद को परिभाषित तक नहीं कर सका है। इसी के चलते कई देश आतंकवादी संगठनों को आतंकी मानने को तैयार नहीं। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकेंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। मास्को के एक सभागार में भीषण आतंकी हमले ने फिर यह बताया कि जिहादी आतंकवाद किस तरह अभी भी दुनिया के लिए खतरा बना हुआ है।
इस हमले में सौ से अधिक लोग मारे गए और बड़ी संख्या में घायल हुए। रूस की राजधानी में किए गए इस आतंकवादी हमले की जिम्मेदारी खूंखार आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट के उस खुरासान गुट ने अपने सिर ली है, जो अफगानिस्तान में सक्रिय रहा है और वहां भी रूस के साथ साथ अमेरिका के ठिकानों को भी निशाना बना चुका है। वह पाकिस्तान और ईरान में भी आतंकी हमले कर चुका है। चूँकि इस्लामिक स्टेट खुरासान गाजवा ए हिंद की तथाकथित इस्लामी मान्यता के फितूर से ग्रस्त है, इसलिए भारत को भी सचेत रहने की आवश्यकता है। इसलिए और भी अधिक क्योंकि यह आतंकी गुट भारत पर कब्जा करने की डींग हाँकता रहा है। वह भारत के मुसलमानों को अपने साथ जोड़ने के लिए भी सक्रिय है। ऐसे कई भारतीय पकड़े भी गए हैं जो उसके लिए काम करने को तैयार थे अथवा उसके इशारे पर आतंकी हमले की साजिश रच रहे थे। माना जाता है कि इस्लामिक स्टेट ने मास्को को इसलिए अपना निशाना बनाया क्योंकि एक समय रूसी सेना ने सीरिया में उसकी कमर तोड़ने का काम किया था। रूस पहले भी जिहादी आतंकी गुटों का निशाना बना चुका है। उसके यहाँ कई आतंकी हमले चेचन्या के जिहादी संगठनों ने किए हैं। पैरा। रूस की माने तो मास्को में आतंकी हमले को अंजाम देने वाले आतंकियों को यूक्रेन ने उकसाया।
जहां यूक्रेन ने इस आरोप से इनकार किया है, वहीं अमेरिका ने कहा है कि उसने तो रूस को ऐसे किसी हमले की सूचना दी थी। पता नहीं सच क्या है, लेकिन इस आतंकी हमले के बाद रूस यूक्रेन के प्रति और अधिक आक्रामक हो जाए तो हैरानी नहीं। यदि इस आतंकी हमले के चलते रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध और व्यापक रूप लेता है तो इसके नतीजे अच्छे नहीं होंगे। वर्तमान में विश्व समुदाय केवल रूस और यूक्रेन के बीच की जंग से ही त्रस्त नहीं है, वह इजरायल और हमास के बीच जारी लड़ाई के बुरे असर से भी दो चार है। हमास का समर्थन करने के नाम पर यमन के एक हिस्से पर काबिज हाउती विद्रोही लाल सागर में समुद्री जहाज़ों को निशाना बना रहे हैं। सेना सरीखे इस सशस्त्र संगठन के हमले के शिकार कई समुद्री जहाज़ों को भारत की नौसेना ने बचाया है। फिलहाल यह कहना कठिन है कि रूस मास्को में हुए आतंकी हमले का जवाब किस तरह देगा, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं कि इस्लामिक स्टेट जैसे आतंकी संगठन तब तक दुनिया के लिए सिरदर्द बने रहेंगे जब तक विश्व समुदाय उनसे एकजुट होकर नहीं निपटता। विडंबना यह है कि विश्व समुदाय अभी तक आतंकवाद को परिभाषित तक नहीं कर सका है। इसी के चलते कई देश आतंकवादी संगठनों को आतंकी मानने को तैयार नहीं। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को तीसरी और आखिरी बार में हम लोग नब्बे की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें।
स्टार्ट। मास्को के एक सभागार में भीषण आतंकी हमले ने फिर यह बताया कि जिहादी आतंकवाद किस तरह अभी भी दुनिया के लिए खतरा बना हुआ है। इस हमले में सौ से अधिक लोग मारे गए और बड़ी संख्या में घायल हुए। रूस की राजधानी में किए गए इस आतंकवादी हमले की जिम्मेदारी खूंखार आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट के उस खुरासान गुट ने अपने सिर ली है, जो अफगानिस्तान में सक्रिय रहा है और वहां भी रूस के साथ-साथ अमेरिका के ठिकानों को भी निशाना बना चुका है। वह पाकिस्तान और ईरान में भी आतंकी हमले कर चुका है। चूंकि इस्लामिक स्टेट खुरासान गाजवा ए हिंद की तथाकथित इस्लामी मान्यता के फितूर से ग्रस्त है, इसलिए भारत को भी सचेत रहने की आवश्यकता है। इसलिए और भी अधिक क्योंकि यह आतंकी गुट भारत पर कब्जा करने की डींग हाँकता रहा है। वह भारत के मुसलमानों को अपने साथ जोड़ने के लिए भी सक्रिय है। ऐसे कई भारतीय पकड़े भी गए हैं जो उसके लिए काम करने को तैयार थे अथवा उसके इशारे पर आतंकी हमले की साजिश रच रहे थे। माना जाता है कि इस्लामिक स्टेट ने मास्को को इसलिए अपना निशाना बनाया क्योंकि एक समय रूसी सेना ने सीरिया में उसकी कमर तोड़ने का काम किया था। रूस पहले भी जिहादी आतंकी गुटों का निशाना बना चुका है। उसके यहाँ कई आतंकी हमले चेचन्या के जिहादी संगठनों ने किए हैं। पैरा। रूस की माने तो मास्को में आतंकी हमले को अंजाम देने वाले आतंकियों को यूक्रेन ने उकसाया।
जहां यूक्रेन ने इस आरोप से इनकार किया है, वहीं अमेरिका ने कहा है कि उसने तो रूस को ऐसे किसी हमले की सूचना दी थी। पता नहीं सच क्या है, लेकिन इस आतंकी हमले के बाद रूस यूक्रेन के प्रति और अधिक आक्रामक हो जाए तो हैरानी नहीं। यदि इस आतंकी हमले के चलते रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध और व्यापक रूप लेता है तो इसके नतीजे अच्छे नहीं होंगे। वर्तमान में विश्व समुदाय केवल रूस और यूक्रेन के बीच की जंग से ही त्रस्त नहीं है, वह इजरायल और हमास के बीच जारी लड़ाई के बुरे असर से भी दो चार है। हमास का समर्थन करने के नाम पर यमन के एक हिस्से पर काबिज हाउती विद्रोही लाल सागर में समुद्री जहाज़ों को निशाना बना रहे हैं। सेना सरीखे इस सशस्त्र संगठन के हमले के शिकार कई समुद्री जहाज़ों को भारत की नौसेना ने बचाया है। फिलहाल यह कहना कठिन है कि रूस मास्को में हुए आतंकी हमले का जवाब किस तरह देगा, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं कि इस्लामिक स्टेट जैसे आतंकी संगठन तब तक दुनिया के लिए सिरदर्द बने रहेंगे जब तक विश्व समुदाय उनसे एकजुट होकर नहीं निपटता। विडंबना यह है कि विश्व समुदाय अभी तक आतंकवाद को परिभाषित तक नहीं कर सका है। इसी के चलते कई देश आतंकवादी संगठनों को आतंकी मानने को तैयार नहीं। स्टॉप।